दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में एक डबल सेबन स्पोर्ट कंपनी के किर्किट बैट का अनबॉक्सिंग और रिवीव देने जा रहे हैं यह दोस्तो इनकी कॉंटेक्ट डिटेल्स है और इस बैट को हमने आउनलाइन ओडर किया था यह आज हमको चार से पांच दिन के बीट में मिल गया है तो दोस्तो डबल सेबन स्पोर्ट टैनिस किर्किट बैट बहुत यह इच्छी क्वालिटी बनाता है और इंडिया के अंदर टॉप ब्राइवीं से एक है डवल सेबन स्पोर्ट जो की बहुत ही अच्छे किर्किट बैट बनाते हैं न दो दोस्तों इस तरह का डिबबा आ जाता है पैकिंग में जिसमें की कॉंटैक्ट डिटेल्स ड़ी रहती है और डेलिवियर रिकूरियर सर्विस से हमको डिलेवर हुआ है देखें दोस्तों यह है डबल सेविन टैनिस किर्केट बैट देखने में दोस्तों बहुत ही अच्छा बैट यह दिखाई दे रहा है और मैंने बहुत ही चेक करके इस बैट को ओडर किया है देखें दोस्तों यह कस्मीर बिलो वूट का बना हुआ है और पिरो पिलियर अडेशन इसका मॉडल नमबर है बैट में देखें दोस्तों स्टीकर में इनका कॉन्टैक नमबर लिखा हुआ है और पीछे के साइट को इस तरह की डिजाइन आपको मिल जाती है इसमें दोस्तों बहुत सारे डिजाइन आती है पर यह डिजाइन मुझे पसंद है और इस डिजाइन का बैट भी सकसेज है तो मैंने इस डिजाइन का ओर्डर किया था देखिए दोस्तों यह साइड पर फाइल आप देखिए यह दोस्तो डबल विलेड बैट है और इसका हैंडल की दोस्तों बहुत तीरे बज्ज़स्त है सिंगापूर केन हैंडल इसमें लगा हुआ है कि यह देखिए दोस्तों यहां पर मैं अपनी वैपसाइट में इसन कर रखी है अब बहुत ही खुशूरत और बहुत ही अच्छा बैठ है यह दोस्तों चेक करते हैं इसकी हम पिंग क्योंकि हमें टैनिस की बॉल से खेलना है और यह टैनिस के किट बैठ ही है और दोस्तों इसकी अब हम लंबाई नाप लेते हैं देखिए आप यह इसमें दोस्तों यह हैंडल लगा है वो सिंगल रवल सिंगल पूर केन हैंडल लगा है और हैंडल की लंबाई की बात करें तो यह देखे दोस्तो तो साड़क 10 इंच का हैंडल है तो दोस्तो यह चोटे साइच का हैंडल है यह आप मेडियम भी कह सकते हैं और दोस्तो इसकी बिलेट की बात करें तो साड़क 14 इंच इसकी बिलेट की लंबाई है तो दोस्तो यह 35 35 इंच का बैट है यह दोस्तों फुल लैंज का बैट है और इसको हम लोग घर में इसकी लंबाई ना पराए ग्राउंड से हम लोग इससे खेल के आ रहे हैं और यह देखें दोस्तों इसका टो सवा इंच का यह इसका टोगाड इसमें लगा हुआ है जिसकी चौडाई सवा इंच है और देखें इसकी बिलेड की चौडाई साले चार इंच है तो दोस्तों साले चार इंच है जिसका चौडा बिलेड है और 35 इसकी बैले की लंबाई है तो दोस्तो अब हम इस बैट से खेल के आ रहे हैं राएँ बहुत ही जवर जस्थ पंच से जा रहे हैं बहुत ही अच्छ बैट एकुर opened के एक फिर्वार प्यार रहे और दोस्त okay आड की बाद कर करते हैं बजन की बात इसका बजन कितना है क्योंकि क्रिक्ट बैट का बजन भी बहुत ही इंपोर्टेंट होता है ना बहुत ज्यादा होना चाहिए और ना ही बहुत कम होना चाहिए तो देखिए दोस्तों टोटल वेट इसका 1.185 एक किलो 185 ग्राम इसका बजन है और दोस्तो अभी यह जो वारियंट है यह आउडर पे हमारे बना है क्योंकि स्टॉप नहीं था तो अभी इसका बजन हमारा करीब 100 ग्राम और कम हो जाएगा और जो किर्केट बैट होता है दोस्तो टैनिस किर्केट बैट उसका बजन एक किलो से लेकर एक किलो 200 ग्राम के बीच में होना चाहिए बाकि खिलाड़ी की हाइट पर डिपेंड करता है तो दोस्तो 77 स्पोर्ट बहुत यह अच्छी कमपनी है बहुत यह अच्छी और खुशलत किर्केट बैट यह अलग अलग डेजाइन के बनाते हैं देख सकते हैं आप आपको जो भी पसंद आए आपने इसाब से ले सकते हैं दोस्तो बहुत ही पॉपलर बिरांड है 77 इंडिया के अंदर भी इनकी सेलेंग है और बार्ड में कई देसों में इनकी सेलेंग होती है तो बिरांड भी दोस्तो बहुत अच्छा है अगर आप लेना चाहें तो इनको पॉंटेट करके आउनलाइन ले सकते हैं हर जगा इनकी डिलेवरी हो जाती है दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राब जिरूब करें